idfc first bank और आईडीएफसी एफ एलटीडी के मर्जर के लिए रेशियो तय, इस साल पूरा होगा विलय। idfc first bank और आईडीएफसी लिमिटेड ने बताया कि दोनों इकाइयों के मर्जर का रेशियो 155 100 होगा। बैंक ने रेगुलेटरी फाइलिंग में बताया कि मर्जर के बाद प्रति शेयर के हिसाब से बैंक की बुक वैल्यू बढ़ जाएगी। आईडीएफसी लिमिटेड और IDFC financial holding company limited ने मर्जर रेशियो मर्जर रेशियो के लिए एक्सिस कैपिटल एलटीडी को नियुक्त किया था। IDFC first bank, IDFC first bank और आईडीएफसी लिमिटेड ने 3 जुलाई को बताया कि दोनों इकाइयों के मर्जर का रेशियो 155 100 होगा। बैंक ने रेगुलेटरी फाइलिंग में बताया, मर्जर के बाद प्रति शेयर के हिसाब से बैंक की बुक वैल्यू बढ़ जाएगी। इससे पहले 21 मार्च को आईडीएफसी लिमिटेड और IDFC financial holding company limited ने मर्जर रेशियो मर्जर रेशियो के लिए Axis capital limited Axis capital limited नियुक्त एक्सिस था। idfc first bank लिमिटेड ने एक्सचेंज फाइलिंग में बताया, कंपनियों ने कॉरपोरेट सिंप्लीफिकेशन के सभी चरणों को पूरा कर लिया है। अगला चरण idfc first bank लिमिटेड के साथ विलय है। हमारी योजना मौजूदा फाइनेंशियल ईयर विलय की प्रक्रिया पूरी करने की है। मर्जर मर्जर रेशियो में सुझाव के लिए कंपनियों ने एसएसपीए को चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को तैनात किया है। साथ ही लीगल ड्यू ड्राफ्टिंग और विलय को अंतिम रूप देने के लिए लॉ लॉ फर्म मंगलदास को नियुक्त किया गया है। 30 जून 2023 को idfc first bank में नॉन फाइनेंशियल होल्डिंग कंपनी जरिए आईडीएफसी लिमिटेड की हिस्सेदारी उनतालीस दशमलव नौ तीन परसेंट थी। मर्जर बैंक में बताया कि मर्जर से IDFC F H C L, IDFC limited और IDFC first IDFC first bank बनाई जा सकेगी और इन तमाम इकाइयों के रेगुलेटरी कंप्लायंस में भी मदद मिलेगी। बैंक ने बताया, मर्जर के बाद प्राइवेट सेक्टर के बड़े बैंकों की तरह इसमें प्रमोटर होल्डिंग। आईडीएफसी लिमिटेड ने 1 फरवरी को बताया था कि उसके बोर्ड ने idfc first bank में 2200 करोड़ के निवेश को मंजूरी दे दी है। इस निवेश से बैंक में कंपनी की हिस्सेदारी छत्तीस दशमलव तीन आठ परसेंट से बढ़कर 40 परसेंट हो जाएगी। रिजर्व बैंक बैंक को 2014 में बंधन बैंक के साथ लाइसेंस दिया था। आईडीएफसी बैंक लिमिटेड और कैपिटल फर्स्ट लिमिटेड में विलय पूरा होने का ऐलान किया था और इसके बाद दोनों को मिलाकर IDFC first IDFC first bank इकाई बनी थी।